हेलो दोस्तों and welcome back to Intracognition. और आप सभी ने, जैसे आपको पता है कि आंसर की आ चुकी है, तो आप सभी ने मुझे लगता है कि अपने आंसर की देख ली होगी और कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं आपने एक अंदाज़ा लगा लिया होगा, ठीक है, कि इतने क्वेश्चन सही है, इतने परसेंटेज ऑफ मार्क्स आ रहे हैं। तो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि आपने जो एनालिसिस किया है, जितने मार्क्स आपके आ रहे हैं। सबसे पहले तो मैं बता दूं, आपको निराश होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बहुत से बच्चों से मेरी बात हुई, बोल रहे हैं कम परसेंटेज आ रहे हैं सर, कैसे होगा, क्या होगा या नहीं होगा। तो बिल्कुल आप घबराएं नहीं, क्योंकि इस बार जो है वो कट ऑफ ऑफ कोर्स कम जाएगा, क्योंकि पेपर जो था वो बहुत डिफिकल्ट था। जितने भी सब्जेक्ट के बच्चों से मेरी बात हुई, मुझे पता चला कि पेपर काफ़ी डिफिकल्ट आया था। तो जितनी डिफ़िकल्टी पेपर की होती है उस हिसाब से जो कट ऑफ होता है वो कम हो जाता है, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि जो अटेंडेंस थी एग्ज़ाम में, आपने देखा होगा, आप लोग भी जब पेपर देने गए होंगे तो आपने हॉल में देखा होगा बहुत कम बच्चे एग्ज़ाम देने आए थे, आसपास की जो सीट्स थी वो खाली थी। तो काफ़ी सारे जो बच्चे वो एबसेंट हुए, उस वजह से जो है वो कट ऑफ कम होने की यहाँ पे भी उम्मीद है। तीसरी चीज़ कि नंबर ऑफ JRF, क्योंकि ये मर्ज्ड एग्ज़ाम था, ठीक है, जून सॉरी हाँ जून 2021 और दिसंबर 2020 का ये मर्ज्ड एग्ज़ाम था। तो यूजीसी ने जो सीट है, number of seat for JRF and for NET, वो बढ़ाई है, ऑफ कोर्स बढ़ाई होगी, डबल की होगी। तो जितने बच्चे होंगे, जितने बच्चे अप्लाई किए होंगे, जो रजिस्टर्ड candidates होंगे, उनके परसेंटेज के बेस पे सीट्स डिसाइड की गई होगी NET और JRF candidates की। लेकिन उसमें से बहुत कम बच्चे एग्जाम देने गए, जिसका फ़ायदा जो बच्चे एग्जाम देने गए हैं उनको मिल सकता है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं। अब दूसरी चीज़ मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जैसे आपने कैलकुलेट किया कि आपके 55% या 55 परसेंट मार्क्स आ रहे हैं, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं कि उतने ही आए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आप चैलेंज नहीं करते हैं, दूसरे बच्चे कोई क्वेश्चन चैलेंज कर रहे हैं और यूजीसी को लगता है कि सॉरी एनटीए को लगता है कि ये क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ी थी, इसके दो ऑप्शन सही है, तो कई बार कुछ क्वेश्चन रिजेक्ट भी हो जाते हैं। तो उससे क्या होता है कि वो क्वेश्चन आपका भी सही हो जाता है और आपके एक या दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा सही होने की उम्मीद होती है, ठीक है। क्योंकि अगर मैं अपना बताऊं तो मैंने जून 2020 वाला पेपर दिया था UGC NET का, ठीक है, और दिसंबर में उसका लगभग एग्ज़ाम हुआ था, मतलब बहुत लेट एग्ज़ाम हुआ था कोविड की वजह से। लेकिन जो मेरे मार्क्स आ रहे थे, मेरा JRF हुआ था उस टाइम, तो मेरे जो मार्क्स थे वो दो दो सौ अट्ठारह मार्क्स थे, ठीक है, 218 मार्क्स मैंने कैलकुलेट किए थे। लेकिन जब रिजल्ट आया तो मेरे 222 मार्क्स आए थे 300 में से, ठीक है। तो दो क्वेश्चन कहीं ना कहीं मैंने चैलेंज नहीं किया, किसी और ने चैलेंज किया होगा, तो दो क्वेश्चन जो है वो कैंसिल हो गए थे या आप कहें इनवैलिड थे, जिनके एक से ज़्यादा ऑप्शन सही थे, तो वो उसके मार्क्स मुझे मिले, ठीक है। तो 4 नंबर मेरे ऐसे बढ़ गए। तो कम होने की उम्मीद, मार्क्स बहुत कम उम्मीद होती है, बढ़ेंगे आपके मार्क्स, एक या दो क्वेश्चन कहीं ना कहीं गलत होते हैं, कहीं उसमें प्रॉब्लम होती है, तो वो उस क्वेश्चन के मार्क्स सभी को दिए जाते हैं, ठीक है। तो मेरा 74% मार्क्स आए थे मैंने Social Work से JRF क्वालिफाई किया तो 74 परसेंट मेरे मार्क्स आए और cut off जो उस टाइम बहुत हाई गया था, 71 परसेंट cut off गया था जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है। तो इस बार जो है वो इतना cut off नहीं जाएगा Social Work के लिए या किसी भी सब्जेक्ट के लिए। तो हम एक बार cut off चेक कर लेते हैं। देखिए अब एक चीज़ और आपको समझनी होगी कि देखिए अब अप्रोक्सीमेटली 10 लाख बच्चे रजिस्टर करते हैं इस एग्ज़ाम के लिए, सारे सब्जेक्ट का मिला के, ठीक है। उसमें से जो बच्चे हैं जितने एग्ज़ाम देते हैं वो 20 परसेंट तो एबसेंट होते हैं नॉर्मल केसेस में, ठीक है। 80 परसेंट एग्ज़ाम देने यानी 8 लाख बच्चे एग्ज़ाम देने पहुंचते हैं, ठीक है। इस केस में क्या हुआ कि 10 लाख बच्चे तो दो, क्योंकि ये मर्ज्ड साइकिल था तो लगभग 20 लाख बच्चे पेपर रजिस्टर करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लगभग 15 लाख, अगर अप्रॉक्सीमेट 15 लाख बच्चों ने अगर रजिस्टर किया होगा, उसमें से काफ़ी सारे बच्चे एबसेंट भी हुए। तो जो जो लगभग लगभग जो एग्ज़ाम देने के जो बच्चे का जो नंबर है वो लगभग लगभग ज़्यादा नहीं बढ़ा, लगभग सेम रहा जो सिंगल साइकिल में होता है, ठीक है। तो लगभग 12 लाख बच्चों ने एग्ज़ाम दिया होगा अगर अप्रोक्स अप्रोक्सीमेट अगर एनालिसिस करें तो, क्योंकि एबसेंट बहुत बच्चे हुए हैं, तो उसके हिसाब से अगर आप देखें तो छः परसेंट यूजीसी क्या करता है, छः परसेंट बच्चों को, रजिस्टर्ड candidates के छः परसेंट बच्चों को NET देता है, और उसके कुछ कुछ बच्चों को जो बजट होता है, जो एजुकेशन मिनिस्ट्री जो बजट देती है, उस हिसाब से फिर JRF कितने बच्चों को दिया जाएगा वो डिसाइड किया जाता है, ठीक है। तो अब क्या होगा, क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स डबल हो गई है, है ना, तो अब ये होगा कि इस 12 लाख का लगभग छः परसेंट नहीं बारह परसेंट बच्चों को NET दिया जाएगा। तो नंबर ऑफ candidates बढ़ गए हैं, cut off ऑफ कोर्स कम होगा, आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए। आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है इस एग्ज़ाम को लेके, आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा भी, आप थोड़ा वेट कीजिए। और अगर नहीं भी होता है तो एग्ज़ाम दूसरी आई गई है ना, दिसंबर वाली एग्ज़ाम अभी पेंडिंग है, ठीक है। काफ़ी सारी एग्ज़ाम सब कंटिन्यूटी में होगी, एनटीए ये इसका रिजल्ट जैसे ही आता है फिर दिसंबर का एग्ज़ाम आ जाएगा। अगर आपको लगता है कि आपने बहुत कम स्कोर किया है तो अभी से पढ़ाई शुरू कीजिए, अभी से पढ़ाई शुरू करके, और दिसंबर वाले में JRF हुई है, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं कि, क्योंकि अगर हम सारे सब्जेक्ट में बात नहीं करूँगा, लेकिन अगर हम देखें तो लगभग लगभग एक ही चीज़ होगी कि दो या तीन परसेंट, तीन परसेंट, दो percent minimum cut off कम होगा किसी भी कैटेगरी में आप देख लीजिए। तो ये जो है वो लास्ट टाइम का cut off है जब मैंने JRF क्वालिफाई किया था जून 2020 का, ठीक है। तो इकोनॉमिक्स की अगर बात करें तो जो cut off था असिस्टेंट प्रोफेसर NET के लिए वो जनरल कैटेगरी के लिए 62.67 था, ठीक है। तो यहाँ आप लगभग दो ढाई परसेंट कम करेंगे, सिक्सटी परसेंट के आसपास cut off होना चाहिए। इसी तरह से आप दो ढाई, दो ढाई परसेंट हर किसी के लिए JRF के लिए भी कम करेंगे और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी कैटेगरी वाइज कम करेंगे, तो आपको लगेगा कि लगभग उतना cut off आने वाला है, ठीक है। तो ये एक अनुमानित है, ठीक है। बाकी आ, इस किसी किसी सब्जेक्ट में हो सकता है ज़्यादा भी जा सकता है क्योंकि candidates बढ़ गए होंगे या अटेंडेंस ज़्यादा होगी, इट डिपेंड्स, ठीक है। तो अब जब JRF है तो सत्तर परसेंट जैसे इकोनॉमिक्स का था तो सिक्सटी एट परसेंट जा सकता है, ठीक। इसी तरह से अगर हम Social Work की बात करें जो हमारा सब्जेक्ट है, तो हम Social Work पे आते हैं, ठीक है। Social Work, सोशोलॉजी, हिस्ट्री, देखिए ये सारा जो cut off है ये यूजीसी रिलीज़ करता है एक रिजल्ट निकालने के बाद, ठीक है। तो ये है Social Work. अनरिजर्व कैटेगरी में जो Social Work का जो cut off गया था NET के लिए वो गया था 64%, ठीक है। मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ, सिक्स, सॉरी, यहाँ है, देखिए, सॉरी, देखिए ये रहा, Social Work के लिए अनरिजर्व में 64 और 72% जो है वो JRF के लिए गया था, और जो टोटल नंबर थे वो 31 थे JRF के लिए, ठीक है, यहाँ पे 31, ठीक है। तो अब क्या होगा, लगभग 60 बच्चों को JRF दिया जाएगा इस बार, क्योंकि जो दो बार का मर्ज्ड एग्जाम है, ठीक है, तो 60 बच्चों को एग्जाम दिया जाएगा। नंबर ऑफ candidates कम है, तो ऑफकोर्स cut off जो है वो 72% ना जाके लगभग सत्तर, सिक्सटी नाइन परसेंट के आसपास जाना चाहिए, क्योंकि पेपर बहुत टफ था Social Work का और पेपर वन भी बहुत टफ आया था। अगर आप सोशल साइंस से एग्जाम दे रहे हैं तो I know कि मैथ्स काफ़ी डिफिकल्ट होता है, रीजनिंग बहुत डिफिकल्ट होता है, लेकिन मैथ्स और रीजनिंग के क्वेश्चन बहुत टफ आए थे, जो social science as a social science के अगर आप बच्चे हैं तो बहुत मुश्किल होता है वो क्वेश्चंस क्रैक करना, ठीक है। तो इस वजह से बहुत बच्चे मैथ्स के क्वेश्चन नहीं कर पाए, रीजनिंग के क्वेश्चन नहीं कर पाए, ठीक है। तो नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन नहीं बन रहे थे, काफ़ी टफ थे। और ये भी कहीं पता चला है कि कुछ क्वेश्चन पेपर वन में गलत भी थे, तो वो क्वेश्चन जो है वो इनवैलिड हो जाएंगे और वहाँ उसके नंबर सबको मिल जाएंगे। तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए, आपका दो या चार नंबर आपके बढ़ने वाले हैं, क्योंकि कई सारे क्वेश्चन कैंसिल भी होते हैं, ठीक है। तो 64% अगर cut off गया था पेपर सॉरी NET के लिए, तो ये 62 के आसपास जा सकता है इस बार। उसी की जगह अगर ई डब्ल्यू एस है 58 तो 56 55% होगा। O B C non creamy layer के लिए भी 56, 56, 56 से 57% के लगभग NET के लिए होगा। और JRF की अगर बात करें तो देखिए 72 अगर जनरल का था तो 70% पे JRF होना चाहिए इस बार, ठीक है। देन अगर एस सी एस टी की बात करें तो अगर 53% NET के लिए था तो ये 51% के आसपास होगा एससी के लिए, और एसटी के लिए भी सेम है। और JRF अगर एससी के लिए बात करें तो 61% के आसपास जाना चाहिए, 64% गया था last time, and 62% ST के लिए था तो 59-60% इस बार JRF मिल सकता है एसटी candidates को, ठीक है। तो ये एक एनालिसिस है लास्ट ईयर के और इस साल का, जो अटेंडेंस के बेस पे अगर हम देखें या नंबर ऑफ जो, जो नंबर ऑफ इंक्रीज़ हुआ है JRF candidates का उसके बेस पे देखें तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। अभी एग्ज़ाम और आने वाली है, अगर आपका cut off, आपका मार्क्स इतने नहीं भी आ रहे हैं तो आप अभी से पढ़ाई शुरू करिए। All the best for your exams, and जैसे ही रिजल्ट आता है हम इस पर भी एक डिस्कशन करेंगे, मैं एक वीडियो बनाऊंगा। अगर आप नए हैं, Social Work की तैयारी कर रहे हैं NET JRF के लिए या फर्स्ट पेपर की तैयारी करना चाहते हैं तो please subscribe the channel. Thank you so much and all the best.